हेलो दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को यह बताने वाला हूं कि दोस्तों आप मीशो में कोई भी सामान या प्रोडक्ट ऑर्डर किए हो और क्या हुआ ऑर्डर का सामान आपके हाथ में मिल चुका है, लेकिन आपको ये लग रहा है कि मेरे जो ऑर्डर का सामान है वो मेरे लिए सही नहीं है, उनका साइज़ बड़ा है या तो फिर टूटा फूटा है या तो फिर उनका प्रोडक्ट उस प्रोडक्ट के जगह कोई दूसरा प्रोडक्ट आ चुका है, कोई दूसरा सामान आ चुका है। तो ऐसे में आप मीशो में exchange या तो फिर return kaise kare सकते हैं, चलिए इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों बिल्कुल 2024 का न्यू प्रोसेस में जानेंगे कि आप मीशो में कोई भी सामान exchange या तो फिर return kaise kare सकते हैं। मुझे पता है कि दोस्तों वो सामान आपके हाथ में मिल चुका है और हाथ से आपका सामान जो है डिलीवरी बॉय आके पिकअप कर लेगा। तो चलिए जानते हैं दोस्तों आपको मीशो में कोई भी सामान exchange या return kaise karna है। तो उनके लिए सबसे पहले आप सभी को अपने फ़ोन में मीशो ऐप को ओपन कर लीजिएगा। तो दोस्तों मीशो ऐप को ओपन करने के बाद अब आपके पास जो है ना कुछ मीशो ऐप ओपन हो जाता है, तो वेट करना है कुछ सेकेंड तक। दोस्तों देख सकते हैं ये मीशो एप्लीकेशन जो है मेरे फ़ोन में ओपन हो चुका है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा माई ऑर्डर्स, तो आपको माई ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, माई ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। तो आपको क्या करना है, ऊपर की ओर स्क्रॉल डाउन कीजिएगा। तो दोस्तों आपने जितने भी ऑर्डर किए होंगे मीशो में तो यहाँ आप लोगों को दिख रहा होगा। तो फाइनली मैं एक लेडीज़ बैग जो है इसे मैं ऑर्डर किया था, लेकिन ये सामान जो है मेरे लिए सही नहीं है, इनका जो प्राइस है कुछ या तो फिर साइज़ से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो मैं इसे exchange या return करूँगा। तो उनके लिए आप इस प्रोडक्ट के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। <clears throat> क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। अब मैं आपको ये भी बताता हूँ कि exchange और return का मतलब क्या होता है, exchange का मतलब क्या होता है। कुछ लोग तो आपको खुलकर नहीं बताता है, लेकिन आपको मैं बताऊंगा और आपको रिफंड कैसे मिलेगा वो भी मैं बताऊंगा। ओके, तो दोस्तों देखिए हमारा प्रोडक्ट आ चुका है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, देखिए आपको आराम से इस वीडियो में समझा रहा हूँ ताकि आपको समझ आए, किसी दूसरे वीडियो को देखने की आवश्यकता ना पड़े। तो यहाँ पर आप लोगों को आपका सामान आ चुका है। अभी आप लोगों को दिख रहा होगा मैंने इस सत्रह नंबर को मैंने इस प्रोडक्ट को डिलीवरी बॉय के द्वारा मुझे मिल गया था। उनके लिए आप सभी को exchange return करने के लिए यहाँ आप लोगों को दिख रहा होगा दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं return exchange है ना ऑर्डर, और यहाँ पर आपको डेट भी दिया जाता है कितना अवेलेबल। देखिए 25 नवंबर का तक मेरे को डेट मिला है कि आप इतने ही डेट तक आप इसे exchange या तो फिर return कर सकते हैं, है ना। तो आपको इस डेट का ध्यान रखना है, कभी भी आप ऑर्डर में exchange return करने के लिए आइएगा तब। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर हम लोग exchange return order के ऊपर हम लोग क्लिक करते हैं। तो क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। अब आपको मैं बताता हूँ, आपका प्रोडक्ट आ चुका है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे <clears throat> प्रॉब्लम दिया गया है।
देख सकते हैं size fit issue number one पे यहाँ आप लोगों को दिख रहा होगा। और दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को डैमेज प्रोडक्ट आ रहा है और आइटम मिसिंग हो चुका है पैकेज, और यहाँ पर डिफरेंट प्रोडक्ट, यही सब आप लोगों को देखने को मिल रहा है। आपका क्या है, आप अपने हिसाब से, मतलब आपका साइज से रिलेटेड है या तो फिर पैकेज मिसिंग है। तो दोस्तों मेरा पैकेज मिसिंग है तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिया जाएगा, प्रोडक्ट देख सकते हैं आप, प्रोडक्ट मिसिंग है ना, तो मेरा मिसिंग है तो हम लोग इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। आपका जो भी प्रॉब्लम है आपको अपने प्रॉब्लम को सिलेक्ट कर लेना है। तो इनके ऊपर क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को दो ऑप्शन दिया गया है दोस्तों, एक्सचेंज और return है ना। तो फर्स्ट में आपको return दिख रहा होगा और नीचे आपको एक्सचेंज दिख रहा होगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि एक्सचेंज और return करने के लिए मैं इसे एक बार थोड़ा स्क्रीनशॉट लिया हूँ। तो यहाँ पर अगर आप चाहते हैं एक्सचेंज करना, एक्सचेंज का मतलब ये होता है कि दोस्तों कि आप इस सामान के बदल, इस प्रोडक्ट के बदल कोई दूसरा सामान ले सकते हैं, कोई दूसरा बाय कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं इसे return करना, यानी कि दोस्तों इसे वापस करके इस प्रोडक्ट को मैं कोई दूसरा सामान क्यों ना खरीद लूँ, सॉरी, आप इसे return करके अपने पैसा लेना चाहते हैं, जो आपका पैसा है, जो इसका प्राइस है, इस प्राइस प्राइस इस प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो पैसा आपको लेना है, तो उनके लिए क्या करना है दोस्तों, यहाँ आपको return के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसा कि मैं return करना चाहता हूँ तो return के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि दोस्तों यहाँ आपको return exchange दिख रहा है। अगर आप इस प्रोडक्ट की जगह कोई दूसरा प्रोडक्ट बाय करना चाहते हैं तो एक्सचेंज पे क्लिक करके एक्सचेंज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको return कर, मैं return करना चाहता हूँ तो मैं return के ऊपर क्लिक कर दिया हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, प्लीज़ एड इमेज, यानी कि दोस्तों आपका जो प्रोडक्ट, जो आपका सामान है, उसी सामान का एक इमेज फ़ोटो ऐड करना होगा। ऐड करने के लिए आपको क्या करना है, जो भी आपने सामान ऑर्डर किए हैं, जो प्रोडक्ट आपको मिला है, उसी को रख कर आपको फ़ोटो खींच लेना है। खींचने के बाद आपको फ़ोटो जो है यहाँ पे आपको दोनों साइड का फ़ोटो इसको सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम लोग इस तरीके से सिलेक्ट कर लिए हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा कि मैंने इस प्रोडक्ट का जो है फ़ोटोज़ खींच लिया हूँ। उनके बाद इसे हम सिलेक्ट कर लिए। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को दिखेगा सबमिट, तो आपको सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद अब आती है प्रॉब्लम ये कि दोस्तों आप जो प्रोडक्ट return करने करने रहे हैं, जो आप प्रोडक्ट return करने रहे हैं, जो आप प्रोडक्ट return कर रहे हैं, तो आप उनका जो पैसा किस तरीके से लेना चाहते हैं, ये आपको बात का ध्यान रखना है दोस्तों। अगर आप कैश ऑन डिलीवरी से लिए हैं तो ये मत सोचिएगा कि return करते समय मैं अपने प्रोडक्ट को दे दूंगा, उनके बाद जो है पैसा मेरे हाथ में कैश मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता है दोस्तों। यहाँ आपको ऑप्शन दिया जाता है कि आप किस तरीके से लेना चाहते हैं, यूपीआई, गूगल पे, फ़ोनपे, पेटीएम द्वारा, या तो फिर दोस्तों आप अपने बैंक के द्वारा लेना चाहते हैं। तो दोस्तों देखिए, मैं अपने बैंक के द्वारा लेना चाहता हूँ, यानी कि जो हमारा जो प्रोडक्ट है ये पिकअप बाय कुछ दिनों में आएगा मतलब, और उनके बाद हमारा ये सामान वो ले जाएगा, खुद ही कॉल करके आएगा और ये सामान मेरे को ले जाएगा उनके बाद, और हमारा जो पेमेंट है वो आ जाएगा हमारे लगभग दोस्तों ये चौबीस घंटा के अंदर ही आ जाता है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो दोस्तों मैं बैंक से लेना चाहता हूं तो देख सकते हैं यहाँ मैं बैंक के ऊपर क्लिक कर देता हूं।
बैंक के ऊपर क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो अब आपको क्या करना है, एड बैंक अकाउंट। तो अभी एड बैंक अकाउंट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों एड बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ ऐसा ऑप्शन दिया गया है, आपको अपने बैंक अकाउंट का जो आईएफएससी कोड है वो देना है। उनके बाद आपका अपने बैंक अकाउंट का नंबर देना है, अकाउंट नंबर देना है, फिर आपको कंफर्म अकाउंट नंबर यानी कि दोनों में एक ही अकाउंट नंबर देना है। उनके बाद अकाउंट होल्डर नेम यानी कि दोस्तों आपका जो बैंक में जो आपका नेम है वही नेम को आपको दे देना है। तो चलिए दोस्तों ये सब फटाफट से हम डाल के फिर मिलते हैं। तो दोस्तों अभी आप लोगों को दिख रहा होगा कि मैं अपने बैंक अकाउंट का आईएफएससी कोड डाल दिया हूँ, उनके बाद अपने बैंक का अकाउंट नंबर, उनके बाद कन्फर्म अकाउंट नंबर, उनके बाद अपने बैंक अकाउंट का जो होल्डर नेम है वो डाल दिया हूँ। उनके बाद यहाँ पर आप लोगों को सही वाले बॉक्स में टिक मार्क कर देना है। इतना काम करने के बाद यहाँ आप लोगों को दिख रहा होगा वेरीफाई, तो आप लोगों को वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों वेरीफाई के ऊपर क्लिक करते ही ये प्रोडक्ट है जो आपका जो है ये return हो जाता है। यहाँ आप लोगों को कंटिन्यू कर देना है। तो दोस्तों ये कंटिन्यू करने के बाद अभी आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल रहा है और हमारा जो प्रोडक्ट है ये return हो चुका है बहुत ही आसान तरीके से। अभी आप लोगों को यहाँ दिख रहा होगा दोस्तों सारा डिटेल्स आप लोगों को देखने को मिल रहा है। और दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को पिकअप बाय प्रोडक्ट का टाइम दिख रहा होगा, टाइम दिखेगा। और ये लगभग दोस्तों पाँच घंटे के पाँच घंटे में या तो फिर दोस्तों आपका कल आ सकता है जो पिकअप बाय होगा वो आपका प्रोडक्ट आकर ले जाएगा और उनके कुछ ही दिनों बाद आपका जो है ये प्रोडक्ट का जो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाता है। यहाँ आप लोगों को कंटिन्यू शॉपिंग के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो आप फिर से आप मीशो में कोई भी प्रोडक्ट शॉपिंग कर सकते हैं। और तो दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।